शालोम। आज की सुबह के लिए हम प्रभु का धन्यवाद करते हैं कि परमेश्वर ने समय दिया उसकी स्तुति और उसकी आराधना करने के लिए। मेरे प्यारों, आज सुबह जिस वचन पर हम मनन करेंगे महत्वपूर्ण विषय है। ये महत्वपूर्ण विषय उन सभी पतियों के लिए है, पत्नियों के लिए है और भविष्य में होने वाले, अ, उन पतियों के लिए भी है। तो आज हम विशेष, अ, संदेश पर हम जाएंगे और जिस, अ, संदेश का, अ, शीर्षक है masihi pati या फिर christian husband. जी हाँ, husband के बारे में बात करेंगे, christian husband के बारे में बात करेंगे और इसके दूसरे भाग में हम christian वाइफ के बारे में, masihi पत्नी के विषय में हम लोग बात करेंगे। परंतु आज जो है, आज केवल पतियों के विषय में, masihi pati या फिर christian husband के विषय में हम लोग बात करेंगे। जी हाँ, vivah जो है वो परमेश्वर की योजनाओं का एक विशेष भाग है। परमेश्वर पिता ने जो योजना बनाई मनुष्य के लिए, उसमें सबसे खास योजना थी vivah, जिसका निर्माण परमेश्वर ने स्वर्ग में किया। आ, जब उसने सृष्टि की रचना किया तो सृष्टि की रचना के दौरान vivah उसकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण योजना थी और उस महत्वपूर्ण योजना को उसने पूरा किया। और आज इस पृथ्वी पर विशेष रूप से कलीसिया के लिए ये बहुत आशीष का कारण है। मेरे प्यारों, हमें समझना पड़ेगा vivah क्या होता है। हमें समझना होगा कि vivah में एक पत्नी होती है, एक पति होता है, उनकी भूमिकाएं क्या होती है और इन भूमिकाओं के आधार पर किस प्रकार वे एक अच्छा masihi गवाह बन सकते हैं अपने पद को ध्यान में रखते हुए। जैसे मेरा पद पति का पद है या आपका पत्नी का पद है, उस पद को ध्यान में रखते हुए आप कैसे गंभीर म-, masihi व्यक्ति बन सकते हैं, इस विषय को बारे में हम आज सीखेंगे। साथ ही साथ मेरा, अ, कहना है या मानना ऐसा है कि इस विषय को जब आप समझोगे तो इसका असर आपके वैवाहिक जीवन पे दिखेगा, आपके पारिवारिक जीवन में दिखेगा और प्रभु के विशेष अनुग्रह को और अपने परिवार को बिखरने से बचाने में आपकी विशेष मदद होगी। इसलिए मेरे प्यारों, ध्यानपूर्वक इस संदेश को समझने का और सीखने का प्रयास करें। <clears throat> Vivah के द्वारा, जी हाँ, vivah क्यों रखा परमेश्वर ने? Vivah के द्वारा हम परमेश्वर के स्वभाव को सीखा, सीखते हैं और समझते हैं। Vivah एक ऐसी घटना है या ऐसी परमेश्वर की संस्था है जिसके माध्यम से हम परमेश्वर का स्वभाव क्या होता है, परमेश्वर किस प्रकार से व्यवहार करता है अपने लोगों के साथ, परमेश्वर की सोच क्या होती है अपने परिवार के लिए। जब उसने परिवार बनाया, आदम और हवा और उनके द्वारा तमाम लोग, तो उसकी योजना क्या होती है उसके परिवार के लिए, इस बात को हम लोग सम-, समझ सकते हैं vivah के माध्यम से। हम सीख सकते हैं। कई बार हमारे जीवन में हम आगे बढ़ते रहते, बढ़ते रहते, बढ़ते रहते हैं, लेकिन कई बार ये समझ में नहीं आता कि परमेश्वर के जैसा मैं कैसे बनूं। कितने सारे ऐसे गीत हम गाते हैं जिन गीतों में इस लाइन का, अ, एक, अ, अर्थ होता है या एक लाइन होती है कि प्रभु यीशु मस-, मसीह मुझे तेरे जैसा बना।
मुझे तेरे जैसा बनना है, मैं तेरे जैसा बनूं, मैं तेरे जैसा दिखूं, मैं तेरे जैसा करूं, तो कैसे? आप कैसे कर सकते हैं? आप तब कर सकते हैं जब आप विवाह को, विवाह को समझना शुरू कर देंगे, विवाह की संस्था में आप प्रवेश करोगे और उसके द्वारा आगे बढ़ोगे। आपका पति होगा, एक पत्नी होगी, फिर बच्चे होंगे और फिर ये परिवार लगातार बढ़ता चला जाएगा। और इस परिवारों के भीतर में जो मुख्य बात आपको समझना होगा ये ये होगा कि परमेश्वर का स्वभाव क्या है, परमेश्वर का काम करने का तरीका क्या है, परमेश्वर की योजना क्या होती है, परमेश्वर किस प्रकार से अपने परिवार को तैयार करता है। आप प्रभु को समझेंगे। इसलिए प्रभु ने विवाह रखा है, रिश्ते और नाते और परिवार की तमाम बातों को परमेश्वर ने हमारे बीच में रखा है। जी हाँ, विवाह में कच्चापन, बहुत सारे लोगों के विवाह में कच्चापन होता है, जो कच्चापन की वजह से उनका घर तो टूटता ही है। मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि विवाह का कच्चापन सिर्फ पति और पत्नी को नहीं तोड़ता है। सुनिएगा, विवाह के भीतर अगर कोई कच्चापन है तो ये केवल पति और पत्नी को नहीं तोड़ता है, लेकिन ये तो पीढ़ियों की बर्बादी कर देता है, पीढ़ियों तक बर्बादी करता है। बहुत लोगों के लिए बहुत आम बात है ये, शादी कर लिया, चल गए, तीन महीने बात नहीं बनी तो एक दूसरे से अलग हो गए। लोग साल भर में अलग हो जाते हैं, लोग दो साल में अलग हो जाते हैं, बहुत सारी बातें होती हैं और वे अपने विवाह को कभी भी मजबूत करने की योजना नहीं बनाते। कई लोग भले अलग ना हो लेकिन एक साथ रहते हुए भी अलग जैसे ही रहते हैं, उनके जीवन में कोई परिवर्तन नहीं रहता है। विवाह को मजबूत करने के लिए हम इस विषय को दो भागों में सीखेंगे। पहला भाग रहेगा पति के विषय में, masihi pati के विषय में, और दूसरा भाग रहेगा masihi पत्नी के विषय में। सो आज हम पति के विषय में कुछ बातें ध्यान से समझेंगे और सीखेंगे। पहला पतरस तीसरा अध्याय, हम तीसरे अध्याय में हम लोग चलेंगे। पहला पत्र तीसरा अध्याय वचन सात निकाल लेंगे। First Peter chapter three and verse seven किस प्रकार से कहता है सुनिएगा। जहां लिखा है, वैसे ही हे पतियों तुम भी बुद्धिमानी से पत्नियों के साथ जीवन निर्वाह करो और स्त्री को निर्बल पात्र जानकर उसका आदर करो, यह समझकर कि हम दोनों जीवन के वरदान के वारिस है, जिससे तुम्हारी प्रार्थनाएं रुक ना जाए। परमेश्वर के वचन में कुछ बातें आज लिखी गई है जिसको हमें समझना पड़ेगा। जहां लिखा है कि एक पति को आदेश है। जी हां, यहां पर पतियों के सम-, लिए समझाया गया है कि पतियों तुम क्या करो, अपनी पत्नियों के साथ बुद्धिमानी के साथ जीवन निर्वाह करो। बाइबल हमें बता रही है कि पति कैसा हो, पति ध्यान रखने वाला और समझने वाला पति हो। जी हां, अपने पत्नी का ध्यान रखने वाला और अपनी पत्नी को समझने वाला पति हो, ऐसे परमेश्वर के वचन में लिखा गया। बुद्धिमानी से जीवन निर्वाह करो का मतलब ही वही होता है मेरे प्यारों, आप कितना अपनी पत्नी का ध्यान रखते हो, कितना केयर करते हो, इस बारे में परमेश्वर के वचन में लिखा है। लिखा है कि कितना समझते हो।
उसकी बातों को, उसके कामों को, उसके व्यवहार को, उसकी भावनाओं को आप कितना समझते हो। तो ऐसा पति होना चाहिए जो ध्यान रखे और साथ ही साथ समझने वाला पति हो। जैसे लिखा है कि स्त्री को निर्बल पात्र जानकर उसका आदर करो। जी हाँ, निर्बल पात्र ये शारीरिक क्षमताओं के बारे में लिखा गया है। जी हाँ, और किसी बात में नहीं, सिर्फ शारीरिक क्षमताओं के बारे में लिखा गया कि स्त्री शारीरिक क्षमता में निर्बल होती है। तो पत्नी की शारीरिक क्षमता कमजोर होने के कारण अगर हम समझे तो उसको बहुमूल्य समझो। शारीरिक क्षमता में कमजोर होने के कारण ना केवल उसका आदर करो, ऐसा लिखा है, आदर करने के लिए लिखा है, लेकिन ना केवल उसका आदर करो लेकिन उसको अपने लिए बहुमूल्य भी समझना जरूरी है, क्योंकि वो कमजोर है, शारीरिक रूप से कमजोर है। और जो चीजें कमजोर होती है ना, वो बहुत बहुमूल्य होती है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, जो चीजें कमजोर होती है वो बहुत बहुमूल्य होती है और उनको हम बहुत सावधानी से रखते हैं, बहुत संभाल के रखते हैं और बहुत उसके विषय में हम लोग सोच विचार करते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि घर जो बनाते हैं, बिल्डिंगें जो बनाते हैं, उसमें सलिया का इस्तेमाल होता है। और जो सलिया इस्तेमाल होती है वो हमारे यहाँ लोहे की सलिया इस्तेमाल होती है और उसके ऊपर बिल्डिंग तैयार की जाती है। क्या कभी आपने सोचा है कि कोई पैसे वाला आदमी ये कहता है मेरे पास बहुत मिलियंस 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 डॉलर मेरे पास, बिलियन मिलियन डॉलर मेरे पास में है, तो लोहे की जगह मैं सोने के रॉड या सोने की सलिया का मैं इस्तेमाल करना चाहता हूं अपने बिल्डिंग में। यदि उसके पास इतना सारा पैसा है, यदि वो इस्तेमाल करे भी तो क्या होगा? नहीं बन पाएगी उसकी बिल्डिंग, उसमें उतनी मजबूती नहीं है। वो महंगा बहुत है। जी हाँ, सोना महंगा बहुत है, लोहा इतना महंगा नहीं है। लोहे से हजार गुना महंगा होता है सोना। जी हाँ, हजार गुना महंगा होता है सोना। वो सोना महंगा तो है लेकिन कमजोर है, लोहे जितना पक्का नहीं है, लोहे जितना मजबूत नहीं है, परंतु सोना कमजोर होता है, थोड़ा सॉफ्ट होता है। 24 कैरेट सोने की बात करें तो बहुत ही सॉफ्ट होता है, नरम होता है, इतना मजबूत नहीं होता है। जो कमजोर है वो बहुमूल्य है। जी हां, जो कमजोर है बहुमूल्य। बाइबल कहती है कि स्त्री को निर्बल पात्र जानकर उसका आदर करो, उसका सम्मान करो। और मैं बताना चाहता हूं, स्त्री को कमजोर क्षमता होने के कारण उसको अपने लिए बहुमूल्य समझो, क्योंकि वचन ऐसा कहता है जिसने स्त्री ब्याह ली उसने उत्तम पदार्थ पाया। उत्तम पदार्थ का मतलब ही वही होता है कि वो बहुत बहुमूल्य है, वो बहुत अनमोल है। ये बाइबल हमें बात बताती है। साथ साथ ये वचन हमें ये समझाने का प्रयास कर रहा है कि पत्नी को, पति ने पत्नी को परमेश्वर की संतान के जैसा आदर देना है। वो कौन है?
वो परमेश्वर की संतान है। और वैसा आदर देना चाहिए पत्नी को एक पति ने। पता है क्यों? क्योंकि ऐसा लिखा है वचन में कि तुम जीवन के वरदान के वारिस हो। दरअसल वो अनुग्रह का वरदान के विषय में है। अनुग्रह का वरदान जिसमें उद्धार सम्मिलित है, जिसमें अनुग्रह सम्मिलित है। उद्धार और अनुग्रह जो परमेश्वर के द्वारा मिलता है वो कभी भी इस प्रकार नहीं मिलता है कि पुरुष को थोड़ा ज्यादा देना चाहिए और स्त्री को थोड़ा कम देना चाहिए। पुरुष परमेश्वर की संतान है, स्त्री भी परमेश्वर की संतान है, लेकिन पुरुष बहुत बहुमूल्य संतान है और स्त्री साधारण सं-, सं-, संतान है। ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। जब परमेश्वर उद्धार की बात करता, वारिस की बात करता है, यहां पे तुम वारिस हो, वारिस हो तो वारिस कैसे है? एक जैसे है। उद्धार में, जीवन में, अनुग्रह में एक जैसे है। इसलिए परमेश्वर क्या करना चाहिए पति ने? पति ने पत्नी को परमेश्वर की संतान के जैसे आदर, वो संतान है ही, संतान के जैसे आदर दे। और जब आप आदर देने जाओगे तो आपके पास क्या होगा? आप ढंग से प्रार्थना कर पाओगे। क्योंकि वचन, वचन में ऐसा लिखा है, इस वचन बहुत खास है ये वचन, नहीं तो तुम्हारी प्रार्थनाओं में रुकावट आएगी, नहीं तो तुम्हारी प्रार्थना में रुकावट आएगी और हमारा जो रिश्ता है परमेश्वर के साथ वो संबंध नष्ट हो जाएगा। बहुत खास है, कितनी महान बात जुड़ी हुई है एक साधारण विषय के साथ में। लिखा है वचन में कि तुम दोनों जीवन के वरदान के वारिस हो, इसलिए पत्नी का आदर कर, स्त्री को निर्बल पात्र जानकर उसका आदर कर और उसके साथ बुद्धिमानी के साथ व्यवहार कर, ऐसा लिखा है। आपको और मुझे ये जानना है, एक पति को ये जानना चाहिए कि मेरी पत्नी जो है वो सिर्फ मेरी पत्नी नहीं है, वो मेरे परमेश्वर की बेटी भी है, परमेश्वर की संतान भी है, उद्धार के बराबर के वारिस है, अनुग्रह के, परमेश्वर के अनुग्रह के हम बराबर वारिस है। तो आपको ऐसा जीवन उसके साथ निभाना पड़ेगा, चलना पड़ेगा। और यदि आप अपने पत्नी के साथ उस रिश्ते में प्रॉपर रूप से, बिब्लिकल रूप से चलने में नाकामयाब रहे, तो मैं आपको बता सकता हूं कि वचन ऐसा कहता है तुम्हारी प्रार्थनाओं में रुकावटें पैदा हो जाएगी। क्या लिखा है वचन में? जिस तुम्हारी प्रार्थना रुक ना जाए, तुम्हारी प्रार्थनाओं में रुकावटें पैदा हो जाएगी और तुम्हारा जो संबंध है परमेश्वर के साथ में वो कई हद तक नष्ट भी हो सकता है, सिर्फ एक बात के ऊपर में कि आपका रिश्ता आपके पत्नी के साथ कैसा है। ये बहुत महत्वपूर्ण है। पति लोग कई बार इस विषय पे ज्यादा गंभीर नहीं होते हैं, इस विषय पे ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं। इसलिए कुछ बातों को आज हमें समझना और जानना पड़ेगा masihi pati के विषय में कि masihi pati ने क्या और कैसा और किस प्रकार से होना चाहिए। जी हाँ, हम सीखेंगे अभी कि उत्तम पति कैसे बने। पतियों के ऊपर बात कर रहे हैं, हम सीखेंगे कि उत्तम पति कैसे बने। उत्तम पति बनने के लिए वैसे तो बहुत सारी बातें हैं, लेकिन मैं दो चार बातें निकालकर मैं आपके साथ बांटना चा-, चा-, चाहता हूं ताकि समय कम हो जाए और कम समय में आपको अच्छी बातें समझ में आ जाए, ताकि जिसका उपयोग आपके व्यक्तिगत परिवार के लिए होना शुरू हो जाए। एक उत्तम पति कैसे बने जानेंगे। जी हां, उत्तम पति के लिए सबसे पहली बात है अपने वैवाहिक रिश्ते को प्राथमिकता दे।
प्रायोरिटी दे, प्राथमिकता दे अपने वैवाहिक रिश्ते को। जी हाँ, जिस पत्नी के संग आपने ब्याह किया है, विवाह किया है, उस रिश्ते को बहुत ज्यादा प्राथमिकता देना पड़ेगा। इस रिश्ते से ज्यादा कोई प्राथमिकता नहीं होना चाहिए हमारे तमाम रिश्तों में। एक पति का कर्तव्य और पति का जो गंभीरता होना चाहिए, प्राथमिकता होना चाहिए, वो अपने पति पत्नी के प्रति होना चाहिए, तमाम रिश्तों से बढ़कर। ये बहुत जरूरी है क्योंकि पति पत्नी का रिश्ता ये बहुत खास रिश्ता होता है। तमाम रिश्तों में, दुनिया के तमाम रिश्तों में पति पत्नी का रिश्ता बहुत खास होता है। ये रिश्ता बहुत गहरा होता है, बहुत गहराई है इस रिश्ते में। बहुत समय तक इस रिश्ते में गहरापन बने रहना बहुत जरूरी है, गहरा होता है। और पति पत्नी का रिश्ता बहुत मजबूत भी होता है, मजबूत होना चाहिए। जी हाँ, मजबूत होना चाहिए। सो अपने इस, इस कारण अपने वैवाहिक रिश्ते को आपको प्राथमिकता देना हमारे लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि यही पत्नी रहेगी और यही पति रहेगा जो जीवन भर साथ साथ चलेंगे। इसलिए इनको जीवन साथी बोलते हैं। हालेलुया। किसी मित्र को जीवन साथी नहीं बोलते हैं, किसी पड़ोसी को जीवन साथी नहीं बोलते हैं। और अन्य हमारे तमाम रिश्तेदार, चाचा है, मामा है, अंकल है, आंटी है, दादा है, दादी है, नानी है, मामा है, ये इसमें से कोई भी जीवन साथी नहीं होता है। बेटा और बेटी भी जीवन साथी नहीं होते हैं। जीवन साथी सिर्फ उसको बोला जाता है जो आपका स्पाउस है, आपका, आपकी पत्नी हो सकती है या एक तो वो पति हो सकता है, उसी को जीवन साथी बोला जाता है। और बाइबल में देखें तो परमेश्वर कलीसिया का जीवन साथी है। परमेश्वर दूल्हा है, यीशु दूल्हा है और वो कलीसिया का जीवन साथी है। कलीसिया के अंतिम समय तक वो कलीसिया का साथ नहीं छोड़ेगा, वो ऐसा जीवन साथी। क्योंकि जैसे पति पत्नी का रिश्ता मैंने बताया कि खास है, गहरा है, मजबूत होता है, वैसा ही परमेश्वर का रिश्ता कलीसिया के साथ खास है, गहरा है और मजबूत हो जाता है। मेरे प्यारों, मजबूत होना चाहिए। आप अपने जन्मदिन पे कितना खर्चा करते हो? जब आपका बर्थडे है, जन्मदिन है, तो कितना खर्चा करते हो? और आपके ब्याह में, आपके विवाह में आप कितना खर्चा करते हो? ये डिपेंड, ये बताता है इस बात, ये खर्चा करना समझाता है हमें कि आपके लिए क्या महत्वपूर्ण पॉइंट है। जन्मदिन में मनुष्य ज्यादा खर्चा नहीं करता है, एक लिमिट होती है उसकी वाली। लेकिन शादियों में, शादियों में अनलिमिट खर्चा करता है, बहुत कुछ करता है। वो चाहता है कि मेरी शादी सबसे बेहतर हो, सबसे उत्तम हो, ये लाऊंगा, वो खिलाऊंगा, ऐसा करूंगा, वैसा करूंगा, बहुत खर्चा करना चाहते क्योंकि शादी एक आपके जीवन का बहुत महत्वपूर्ण है। मैं ये नहीं कहता कि जन्मदिन महत्वपूर्ण नहीं है, पर हम सभी लोग व्यवहारिक रूप से अगर जानने का प्रयास करें तो कोई भी इंसान अपने जन्मदिन पर इतना ज्यादा खर्चा नहीं करता है। क्यों? जन्मदिन महत्व का नहीं है उसके लिए।
खर्चा नहीं करता है, लेकिन ब्याह में, विवाह में वो सबसे ज्यादा खर्चा करता है। जी हाँ, तो ये बात हमें ये भी समझाती है कि मैरिज, शादी जो होती है वो कितनी हमारे लिए इंपॉर्टेंट होती है, ये परमेश्वर का वचन हमें सिखाता है मेरे पास। इसलिए गहरा, मजबूत और खास रिश्ता होता है शादी का, जिसको समझने में कई सारे पुरुष, मैं कहूंगा कई सारे पति अयोग्य ठहराए गए। मेरे साथ में निकालेंगे इफिसियों की पत्री पांचवा अध्याय क्या कहता है, पढ़ेंगे हम लोग। इफिसियों की पत्री, Ephesians chapter 5 and verse 25, पांचवा अध्याय का 25 वचन ऐसा कहता है कि हे पतियों, अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो, जैसा मसीह ने भी कलीसिया से प्रेम करके अपने आप को उसके लिए दे दिया। लिखा है अपने आप को उसके लिए दे दिया। प्रभु यीशु मसीह ने प्राथमिकता दिया है। देखो, पतियों को जो बात समझाई गई है, सिखाई गई है, और पति पत्नी की स्टोरी की जो घटना है इसको समझाया गया है प्रभु यीशु मसीह के प्रेम के साथ, प्रभु यीशु मसीह के कार्यों के साथ इसको सम्मिलित किया गया है। अपनी पत्नी से प्यार करो, और कैसे प्यार करो, जैसे मसीह ने कलीसिया के लिए अपनी आप को दे दिया। लिखा है कलीसिया से प्रेम करके अपने आप को उसके लिए दे दिया, किसी और के लिए परमेश्वर ने नहीं दिया। मसीह ने अपने आप को स्वर्गदूतों के लिए नहीं दिया, मसीह ने अपने आप को संसार के अन्य ग्रहों के लिए नहीं दिया, अन्य जानवरों के लिए नहीं, नहीं दिया, अन्य तमाम किसी भी वस्तुओं के लिए नहीं दिया। परमेश्वर ने, प्रभु मसीहा ने अपने आप को कलीसिया के लिए दे दिया। प्रभु यीशु मसीह की प्रायोरिटी क्या थी, प्राथमिकता क्या थी? वो सृष्टि जो सबसे पहले उसने बनाई, वो ब्रह्मांड, वो पृथ्वी, नदी, नाले, समंदर, जानवर, पेड़, क्या ये, क्या स्वर्गदूत जो रात और दिन उसके पास बैठे रहते हैं और उसकी स्तुति आराधना करते, क्या वे? उसने सबसे ज्यादा प्राथमिकता मनुष्य को दिया, कलीसिया को दिया और उसके लिए अपने आप को दे दिया। बाइबल सिखा रही, पतियों की बात सिखा रही है तो पतियों ने कैसा प्यार करना चाहिए और पतियों ने अपने वैवाहिक रिश्ते को कितनी प्राथमिकता देना चाहिए। लिखा है उसने अपना प्राण दे दिया, अपने आप को दे दिया। सारे पतियों को, मैं कहूंगा सारे पतियों को अपने आप को आपको देना होगा अपनी पत्नी के लिए। जी हां, सिर्फ अपनी पत्नी के लिए, दूसरे की पत्नी के लिए नहीं। <laughs> अपनी पत्नी के लिए आपको अपने आप को देना पड़ेगा। यह होती है प्राथमिकता। प्राथमिकता में बहुत सारी बातें शामिल है। प्राथमिकता में शामिल है केयर, केयरिंग, केयर करना, सुधि लेना। एक पति होने के नाते अपने पत्नी की सुधि लेना, उसकी केयर करना, यह बिब्लिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक husband की, एक पति की। केयर करना, केयर शामिल है। प्राथमिकता में शामिल है सपोर्ट करना, उसको सपोर्ट करे, उसको उसके कामों में, उसके बातों में, उसके व्यवहारों में, और जो कुछ वो करती है उसकी सहायता करे। कई परिवार में यह होता है, तू तेरा कर मैं मेरा करता हूं। वो उसके काम में सपोर्ट नहीं करती, वो उसके काम में सपोर्ट नहीं करता।
यही सब चलता है। आप सपोर्ट करें, सपोर्ट में सारे काम शामिल है। कई बार पत्नी आपको सलाह देती कि आपके बिजनेस में ऐसा हो रहा था, आप ऐसा करके देखिए। कई बार पत्नियां सलाह देती है फाइनेंशियली आपने ऐसा नहीं ऐसा करना चाहिए। कई बार पत्नियां बहुत सारे घरेलू कामों में, बाहरी बातों में पतियों की मदद करती है। क्या पतियों का कर्तव्य नहीं कि अपनी पत्नियों का सपोर्ट करे, उनके विचारों में सपोर्ट करे, उनकी धारणाओं में सपोर्ट करे? हाँ, गलत धारणा में नहीं, गलत विचारों में नहीं। बाइबल ये मना करती है, हनन्याह सफीरा याद रखना, उन्होंने गलत बातों में एक दूसरे का सपोर्ट किया, गलत बातों में नहीं। जो बातें जायज है, जो बातें बिब्लिकल है, जो बातें पवित्र है, उन बातों में सपोर्ट की जरूरत है। तो पतियों को भी चाहिए कि अपनी पत्नी को सपोर्ट करे। ज्यादा कुछ नहीं कर सकते हो, थोड़ा किचन में सपोर्ट कर लीजिए, आपकी पत्नी प्रसन्न हो जाएगी, खुश हो जाएगी कि चलो मेरे पति ने थोड़ा सपोर्ट किया। आप कोशिश करें, आपको कुछ ना भी आता हो, आप, मुझे पता है बहुत सारे पतियों को रोटी बनाना नहीं आता है। आप जब भी प्रयास करोगे तो आपकी रोटी कभी-कभी श्रीलंका का मैप बनेगी, पाकिस्तान का मैप बनेगी, ऑस्ट्रेलिया का मैप बनेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं। रोटी बनाना नहीं आता, बर्तन धोना आता है, वो करके देखिए, वो भी एक काम है। सपोर्ट कीजिए, आप जाहिर कीजिए अपनी पत्नी को कि मैं तेरे साथ बराबर का अधिकारी हूं, हम बराबर के वारिस है, तेरे काम में मैं सपोर्ट करता हूं। तो के, प्राथमिकता में शामिल है केयरिंग, प्राथमिकता में शामिल है सपोर्ट, प्राथमिकता में शामिल है सम्मान। सम्मान जरूरी है, रिस्पेक्ट दे। हमारे देश में वो बात नहीं है अभी कि पति अपने पत्नी को रिस्पेक्ट दे। जो सिनेरियो तैयार किया गया वो इस प्रकार से कि पति ऊंचा होता है, पत्नी नीची होती है। पत्नी ने पति को सम्मान देना है, परंतु पति ने पत्नी को सम्मान देने की कोई आवश्यकता नहीं। बातों बातों में हम पत्नियों के लिए हमारी कई बार ऐसी बातें रहती है कि भाई पत्नी ने पति का नाम नहीं लेना चाहिए। बहुत सारे सोसाइटी में, बहुत सारे राज्यों में ये बातें होती कि पत्नी ने पति का नाम नहीं, तो पत्नी क्या बोलती है, ए जी, ओ जी, टप्पू के पापा, कुछ इस प्रकार से बातें करती है। लेकिन डायरेक्ट नाम ले लिया तो सारे समाज को बुरा लगता है, सारे परिवार को बुरा लगता है और उस पति को भी बुरा लगता है। लेकिन पति अपनी पत्नी का नाम वही कहेगा जो उसका नाम है। वो कभी नहीं बोलेगा ए जी, ओ जी, टप्पू की मम्मी नहीं बोलेगा, वो सीधा उसका नाम लेगा। क्या दिखाई पड़ता है इसमें कि पत्नी का ही कर्तव्य अपने पति को इस प्रकार से बातें करे, इस प्रकार सम्मान दे। और क्या पति का कोई कर्तव्य नहीं है कि अपनी पत्नी को सम्मान दे? थोड़ा सम्मान वैसा भी देना चाहिए, वरना कहने दो, आपका नाम पुकारने दो उसको और आप भी उसका नाम पुकारो, समानता दिखेंगी, दोस्ती दिखेगी। प्यारो, सम्मान देना है। मैंने बहुत नाम वाली छोटी बात बताई, लेकिन परिवारों में, जीवन में कई सारी जगह ऐसा होता है कि जहां सम्मान, पत्नी का सम्मान पति ने जहां करना चाहिए, वहां पति अपनी पत्नी का सम्मान नहीं करता है।
खो देता है। इसलिए प्राथमिकता में वो सम्मान शामिल है, प्राथमिकता में शामिल है सुरक्षा, अपनी पत्नी की सेफ्टी, सुरक्षा, उसे सब बातों से आप सुरक्षित कीजिए, बीमारियों से, अन्य अलग अलग बातों से, अन्य घटनाओं से, जो सारी तमाम दुनिया में बुराइयां फैली है, उन सब बातों से आप कैसे उसको सेव कर सकते हो। उसके हेल्थ वाइज सेव कीजिए, उसके विचारों के वाइज सेव कीजिए, उसके जीवन को, उसके परिवार को सेव कीजिए आप। सुरक्षा शामिल है प्राथमिकता में। प्राथमिकता में शामिल है समय देना। आपकी प्राथमिकता अगर है आपकी पत्नी, तो आपके पास ज्यादा समय होना चाहिए पत्नियों के लिए। कई बार शादी के समय बहुत समय होता है पतियों के पास में, शादी में बैंड बाजा बजाएंगे, बहुत खर्चा करेंगे कि आपने बहुत इंपॉर्टेंट काम किया अपने लाइफ का, लेकिन उसके आगे कुछ ही महीनों के बाद में अपने पत्नी को समय देना भी बंद कर देते हैं और दूसरे दूसरे कामों में लग जाते हैं। समय देना सीखे मेरे प्यारों। बहुत सारे पति अकेले रहते हैं जॉब के सिलसिले में, अलग सिलसिले में। मैं कहूंगा अगर आपको जॉब थोड़े कम पैसों का मिले चलेगा, लेकिन समय पत्नी के साथ बिताइए, समय पत्नी के साथ बिताइए। ये समय नहीं मिलेगा, जॉब से सब कुछ दुनिया नहीं होती मेरे प्यारों। पति और पत्नी का रिश्ता बहुत मायने रखता है, इस रिश्ते को साथ निभाए, समय दे, थोड़ा दो पैसा कम कमा लेकिन पत्नी के साथ रहे। थोड़ा ज्यादा आपका खर्चा हो रहा चले, लेकिन पत्नी को अपने साथ रहने दे, पत्नी के साथ समय बिताए, ज्यादा समय बिताए, ये आपकी प्राथमिकता में शामिल है। और जीवन अर्पण कर दे। मैं नहीं कह रहा, वचन कह रहा है, मसीह ने कलीसिया के लिए अपने आप को दे दिया। ऐसा नहीं लिखा कुछ कुछ दे दिया, थोड़ी थोड़ी वस्तु दे दी, अपने आप को दे। एक पति ने यह काम करना चाहिए कि अपने आप को अपने पत्नी के लिए अर्पण कर देना चाहिए। यह होता है पति, समर्पित पति और masihi pati ये होता है। एल्काना अपनी पत्नी हन्ना से कहता था, उसकी कुछ वीक थी, वीक पॉइंट था, कमजोर थी, क्योंकि उसके पास कोई संतान नहीं थी। और एल्काना अपनी पत्नी हन्ना को कहता है कि तू रोती क्यों है, तू उदास क्यों है, तेरा दिल क्यों टूटा हुआ है, क्या मैं तेरे लिए दस बेटों से उत्तम नहीं हूं? वो इतना प्यार करता था, वो अपने आप को देने को तैयार है, मैं अकेला ही काफी हूं तेरे लिए, तेरा अगर एक भी बच्चा नहीं रहेगा तो तुझे कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं अकेला तेरे लिए दस बेटों जैसा काम करूंगा, मैं अकेला तेरे लिए दस बेटों के जैसा हूं। इसलिए masihi pati के अंदर पहली जो बात होती है वो होती है प्राथमिकता। दूसरी बात जो पति ने करना चाहिए अपने पत्नी के लिए, उत्तम masihi pati बनने के लिए, वो होती है पत्नी के माता-पिता का ख्याल रखे। ओहो, ये तो बहुत कठिन बात है। पत्नी के माता-पिता का ख्याल रखे, क्योंकि पत्नियों से ये उम्मीद होती है कि वो आए, ससुराल में आए, अपने सास ससुर का बहुत ध्यान रखे, बहुत ख्याल रखे, और ये जरूरी भी है, ये अच्छी बात है और होना चाहिए। लेकिन आज तो हम पतियों के बारे में अध्ययन कर रहे हैं, थोड़ा पत्नी के बारे में अगली बार करेंगे। पति, पतियों के बारे में अध्ययन कर रहे हैं तो पतियों को क्या चाहिए? पतियों को यह चाहिए कि वो अपनी पत्नी के माता-पिता का ख्याल रखे। क्यों ख्याल करना है, थोड़ा मैं समझाना चाहता हूं आपको।
देखो, जब आप पत्नी एक, एक स्त्री से आप शादी करते हो तो उसकी चिंता के बारे में सोचिए। एक प्रेम करने वाला पति, एक प्रेम करने वाला व्यक्ति ये सोचता है कि मेरी पत्नी की चिंता है क्या-क्या हो सकती है। तो सबसे बड़ी चिंता पता है क्या होती पत्नी की? पत्नी की चिंता ये होती है कि वो अपना घर छोड़ के आपके पास आती है। जिस परिवार में पैदा हुई, पली बड़ी, उस माहौल में, उस संस्कार में, उसके माता पिता, भाई बहन, रिश्तेदार जो भी हो गए उसके साथ में, उसके साथ वो अपना जीवन, अपने जीवन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो समय होता है वो उनके साथ बिताती है। और उसके बाद वो आपके घर शादी होके आ जाती है और वो आपको स्वीकार करती है, आपके परिवार को स्वीकार करती है, आपके साथ आनंद से प्यार से चलती है। लेकिन एक चिंता उस स्त्री के अंदर लगातार बनी रहती है, और ये कि मैं अपने माता-पिता को छोड़कर आई हूं। मैं जब वहां थी तो मैं बराबर देखभाल करती थी, मैं दवाइयों का, मेरे पापा की दवाइयों का ध्यान रखती थी, मेरी मम्मी के काम में मैं हाथ बटाती थी, मैं ये करती थी, मैं वो करती थी, मैं ऐसा होता था, वैसा होता था, कितने सारे काम। वो जब जब जो जो काम आप, आपके घर में करेंगी, उस वो काम करते करते उसे याद आएंगे अपनी मम्मी, अपने पापा कि उनके पास कोई नहीं, उनकी सुरक्षा करने वाला, उनको संभालने वाला कोई नहीं। अगर कोई है तो अच्छी बात है, लेकिन कई परिवार ऐसे होते हैं जहां पर, अ, बेटियां अपने माँ-बाप से बहुत प्यार करती है और उनकी केयर करना, देखरेख करने वाला कोई भी नहीं होता है। एक पति होने के नाते आपको अपनी पत्नी की चिंता और उसके कंसर्न के बारे में सोचने आना चाहिए कि वो क्या सोचती है, उसका मन कहां लगा हुआ है, वो किस बारे में ज्यादा चिंतित हो जाती है। कई बार वो खुलकर वो बात नहीं कर सकती अपने ससुराल में, अपने पति से, अपने मन की इच्छा या मन की बात वो बता नहीं सकती है। इसलिए एक आदर्श पति वो होता है जो पत्नी के माता-पिता को भी स्वीकार करे, पत्नी के माता-पिता को अपने माता-पिता माने। जिस प्रकार एक स्त्री एक पुरुष के घर में आके अपने पति के माता-पिता को अपने माता-पिता मानती है, वैसे ही उस पुरुष को भी चाहिए, अर्थात उस पति को भी चाहिए कि अपने पत्नी के माता-पिता को भी अपने माता-पिता माने। सिर्फ पत्नियां पत्नियां पूरी ग्रहण कर लेती है सास ससुर को, लेकिन कई बार पति जो होते हैं वो अपने पत्नी के माता-पिता को, अपने सास ससुर को इतने अच्छी तरह से ग्रहण नहीं करते हैं, और इस कारण ये लगातार चिंता, ये कंसर्न उस पत्नी के अंदर लगातार बना रहेगा। मैं बताना चाहता हूं, जिस दिन एक पति अपने पत्नी के भी, अपने घर वालों का भी ध्यान रखे, अपने खुद के माता-पिता का भी ध्यान रखे, और साथ ही साथ अपने पत्नी के माता-पिता का वो केयर करता है, ध्यान रखता है, उनकी चिंता करता है, उनके बारे में सोचता है, उनके बारे में दुख भी उसको होता है, तो ये बात करना, मैं बताना चाहता हूं, आपके पति पत्नी के रिश्ते को और ज्यादा पक्का करेगी, गहरा करेंगी। पत्नी ये सोचेंगी, ये जो पति, ये पुरुष मेरे साथ खड़ा है, वो मेरे जैसा सोचता है, जैसे मैं उसके परिवार के लिए सोचती हूं वैसे वो मेरे परिवार के लिए सोचता है। हम दोनों मिला, क्योंकि शादी जो होती है दो व्यक्तियों के बीच में नहीं होती है, शादी दो परिवारों के बीच में होती है। देखिए बाइबल में एक एग्जाम्पल है, मरकुस रचित सुसमाचार में मरकुस रचित सुसमाचार और अध्याय पहला और 29 से लेकर 31 वचन तक, Mark, gospel of Mark chapter first and 29 से लेकर 31 तक इस प्रकार लिखा गया है। लिखा है, वह तुरंत आराधनालय से निकलकर याकूब और यूहन्ना के साथ शमौन और आंद्रियास के घर में आया और शमौन की सास ज्वर से पीड़ित थी और उन्होंने तुरंत उसके विषय में उससे कहा। तब उसने उसके पास जाकर उसका हाथ पकड़ के उसे उठाया और उसका ज्वर उस पर से उतर गया और वह उनकी सेवा टहल करने लगी। किसकी चंगाई हो रही है? चंगाई हो रही है पतरस की सास की, शमौन के सास की चंगाई हो रही है। लिखा है जब यीशु उनके पास आता है तो तुरंत शमौन ने जाकर यह बात इत्तला की, यीशु मसीह को बताया, गुरुजी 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 मेरी सास को बहुत फीवर है, बहुत बुखार आया है। किस दामाद को पड़ी अपनी सास ससुर के बारे में चिंता करने की? यहां पतरस कह सकता था, गुरुजी आए, चलो चलो, हम तो इस लायक भी नहीं कि आपके घर में, आप हमारे घर में खाना बनाए, ये बनाए, ये, ये वो करे, चलो अपन काम में लग जाते। काम में नहीं लगे, उसने अपनी पहली रिक्वेस्ट लेकर गया गुरुजी के पास, प्रभु के पास रिक्वेस्ट लेकर गया कि मेरी सास को, हालांकि यह कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं थी, है ना, पतरस की सास को कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं थी, एक सिंपल सा बुखार उसको था, है ना, बुखार था। लेकिन बुखार के लिए भी प्रार्थना, बुखार के लिए प्रार्थना, मुझे लगता कि 10 में से 8 लोग बुखार के लिए भी कभी प्रार्थना करते होंगे। जब आपके पास बड़ी बीमारी है, कुछ हो रहा, तब उसके लिए आप लगातार प्रार्थना। बुखार के लिए बहुत कम लोग प्रार्थना करवाते हैं, क्योंकि मैं एज ए pastor मुझे, मुझे पता है बहुत लोग जो प्रेयर रिक्वेस्ट भेजते हैं, बातें करते हैं, बुखार उसमें रहता नहीं है। सर टांग टूट गई है, एक्सीडेंट हो गया है, ये चल रहा है, डॉक्टर ने रिपोर्ट ये निकाला है, ब्लड में ये आया है, एक्सरे में ये आया है, यही सब चल रहा है। कोई ऐसा नहीं बोलता सिंपल मेरा बुखार आया प्लीज प्रार्थना करा दो। बहुत होते जरूर, लेकिन बहुत कम होते। पर ये जो केस है पतरस की सास का, ये कोई बहुत बड़ा मामला नहीं है। ये 18 साल की कुबड़ी नहीं है, 12 साल की लहू बहने वाली स्त्री नहीं है, 38 साल का रोगी नहीं है, एक साधारण सा बुखार है, लेकिन उसके बावजूद भी इतना केयर करता है पतरस अपनी सास के विषय में। गुरुजी के पास गया, गुरुजी मेरी सास को बुखार है, थोड़ा क्रूज करा दो। यीशु गया और लिखा है कि उसने उस बुखार को डांटा, बुखार निकला, तुरंत निकला और सासू मां काम में लग गई, सेवकाई में लग गई प्रभु यीशु मसीह के, क्योंकि वो जानती थी मेरा दामाद जिसकी आराधना करता है वो महान परमेश्वर। तो दामाद भी आराधना कर रहा है और सास भी आराधना कर रही है। हालेलुया। ये पतरस की मां नहीं है, पतरस की सास है। Praise the Lord. कुछ समझ रहे हैं आप? एक मसीह होने के नाते अपनी पत्नी के, एक masihi pati होने के नाते अपनी पत्नी के माता पिता का ख्याल रखना एक आदर्श पति की जिम्मेदारी होती है। तीसरी बात मैं आपको बताना चाहता हूं, पति नहीं मित्र बनने की कोशिश करे अपनी पत्नी की।
हालेलुया। पति नहीं अपने पत्नी का मित्र बनने की कोशिश करे, क्योंकि पत्नी जो होती है पति से कुछ बातें करने में हिचकिचाती है, कई बार, कई बार डर लगता है, कई बार तो कई पत्नियां मजाक तक नहीं करती है, उनको डर लगता है कई ये पलट कर इसने गुस्सा कर दिया या मार दिया या गाली गलौज कर दिया या कुछ कर दिया तो उनको बहुत, उनका दिमाग गर्म रहता है जी। कई पत्नियों को मैंने बातें करते सुना कि नहीं हमारे पति, पति ऐसी बात नहीं कर सकते, उनका दिमाग हमेशा गर्म रहता है, गर्म मिजाज के आदमी है, उनके सामने ऐसी ऊंच नीच बात चलती ही नहीं है। अरे ये रिश्ता क्या कहलाता है? <laughs> ये रिश्ता क्या कहलाता है भाई? ये पति पत्नी है या दुश्मन है? दो राज्य के दो अलग अलग नेता है, लड़ रहे हैं आपस में, क्या हो रहा है? दोस्त होना चाहिए पति पत्नी। ऐसे कैसे पत्नी कहती है कि मेरे पति का दिमाग बहुत गर्म रहता है, गर्म मिजाज के हैं, उनसे ऐसी मजाक नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते हैं? हा? पत्नी, पत्नियां कई बार, मैं आपको बताना चाहता हूं, पत्नियां कई बार पतियों से, पतियों के पास शायद पता भी नहीं रहती है, और कई बार पति को लगता है मेरी पत्नी मेरा बहुत आदर करती है। आदर नहीं साहब, आपसे बहुत डरती है, वो बहुत डर रही है, वो डर डर के जीवन जी रही है, मजबूरी में जी रही है। थोड़ा दोस्ती का हाथ बढ़ाइए, मजा आएगा। कुछ बातें करने में हिचकिचाती है, डरती है, लेकिन यदि ये पति उसका दोस्त बन जाए तो दोस्त से बहुत सारी बातें वो खुलकर कह सकती है। उसे अच्छा लगेगा कि मैं अपना घर छोड़ के इस घर में आई हूं और ये घर मेरे घर जैसा ही है। मैं मेरे घर में खिलखिला के हंसती थी, खिलखिला के बातें करती थी, शेयर करती थी बातें। मेरे मम्मी मेरी दोस्त थी, मेरे पापा मेरे दोस्त थे, मेरे परिवार मेरा दोस्त था। वैसे आज मेरा पति मेरा अच्छा दोस्त है। पतियों को यह पता होना चाहिए, अपने पति वो पतित्व में मत रहिए कि मैं पति हूं। भाई साहब आप पति है, कोई वनस्पति नहीं कि जम जाए ठंड हो गया तो। आप पति है और पति को पता होना चाहिए कि पत्नी की जरूरत एक दोस्त की है। दोनों के बीच का रिश्ता अगर दोस्ती का है, ये रिश्ते में खटास कम आती है, इस रिश्ते में आनंद बहुत बना रहता है, इस रिश्ते में शांति बहुत ज्यादा रहती है। मेरे प्यारों, खुलकर वो आपसे बातें कर सकती है और आपके साथ व्यवहार कर सकती है। एक पति की, एक पति की सच्ची दोस्त उसकी पत्नी ही होती है। वो नहीं जो आपके साथ में चैटिंग करता है व्हाट्सएप पे, वो कुछ महीनों के लिए, कुछ सालों के लिए, कुछ समय के लिए है। जो फोन पे बातें करते हैं, आप पार्टियां करते हैं, आप घूमने जाते हैं, वो बात अलग है। लेकिन सच्चा जो दोस्त होता है, सच्चा दोस्त, एक पति का सच्चा दोस्त उसकी पत्नी होती है और एक पत्नी का सच्चा दोस्त उसका पति होता है। ये बात शायद आपकी उम्र अगर इस पड़ाव में है तो आपको शायद समझ में ना आ जाए, लेकिन जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी, कोई कई सारे मेरे भाई बहनें बुजुर्ग अवस्था में होंगे, उन्हें ये बात बराबर समझ में आ रही होगी कि अब सबने मेरा साथ छोड़ दिया है। मेरे दोस्तों ने, मेरे रिश्तेदारों ने, मेरे बेटों ने, मेरी बेटियों ने, मेरे नाती पोते, सबके साथ, सब, सबने साथ छोड़ दिया है, लेकिन मेरी पत्नी ने मेरा साथ नहीं छोड़ा है या मेरे पति ने मेरा साथ नहीं छोड़ा है, वो मेरा सच्चा दोस्त है। हालेलुया। सच्चा दोस्त कोई नहीं होता है, वो आपके थोड़े टाइम के दोस्त होते हैं। वो राम, रामा, गोमा, गोपाल, धर्मेंद्र, जितेंद्र, ये सब थोड़े टाइम के दोस्त होते हैं, लेकिन पत्नी जो होती है वो आपकी लाइफ टाइम दोस्त होती है। इस बात को आप याद रखिए। अगली बात, चौथी बात बता, बताऊंगा मैं। चौथी बात, अपनी पत्नी से दुर्व्यवहार ना करें। बहुत सारे पतियों के अंदर एक पतित्व की आदत आ जाती है, मैं पति हूं और मैं फिर अत्याचार कर सकता हूं, मैं हुक्म चला सकता हूं, मैं मालिक हूं, मैं बॉस हूं। ये मेंटेलिटी आती है, मैं बॉस हूं, मैं मालिक हूं, मैं राजा हूं। भाई साहब, राजा तब तक है जब तक राजा के सिर पे मुकुट है, और भली पत्नी होती है मुकुट। नीति वचन कहता है बिना मुकुट का कोई राजा नहीं होता है। तो अपनी पत्नी का आदर करें, उसके साथ दुर्व्यवहार ना करें। बहुत सारे घरों में मारपीट की घटनाएं होती, पत्नी को मारना, गुस्सा करना, गाली गलौज देना, ये सब होता है। मारपीट बाइबल में पाप है। बाइबल को ध्यान समझे, नया नियम को बताएगा आपको कि मारपीट जो है वो बाइबल में पाप है, ये बिल्कुल भी बिब्लिकल नहीं होता है। मैं सब निकालेंगे कुलुस्सियों तीसरा अध्याय, कुलुसियंस चैप्टर 3 पढ़े, उसमें क्या लिखा है। कुलुस्सियों तीसरा अध्याय और वचन 19, कुलुसियंस चैप्टर 3 एंड वर्स 19 ऐसा कहता है, हे पतियों अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो और उनसे कठोरता ना करो। हालेलुया। लिखा है कठोरता ना करो, दुर्व्यवहार ना करो, किसी प्रकार के कठोरता ना करना मेरे प्यारों, ये हम नहीं कर सकते हैं मसीह पति होने के नाते। सहनशीलता और समझदारी, ये दो बात याद रखिएगा। सहनशीलता और समझदारी ये आदर्श पति की निशानी है। आप आदर्श है तो उसकी निशानी है आप, आप हर बात को सहनशीलता के साथ चलते हो। घर में प्रॉब्लम होती है मैं मानता हूं, लेकिन उसमें सहनशीलता और समझदारी पति की होना बहुत जरूरी है। पत्नियों के बारे में बाद में बात करेंगे, लेकिन जरूरी है, तभी वो एक आदर्श पति बन सकता है। पांचवी और अंतिम बात बता के मैं समाप्त करना चाहता हूं। पति जो होता है, पति परिवार का मुखिया होता है। हालेलुया। पति ने यह समझना, मैं सिर्फ पति नहीं हूं, मैं इस परिवार का एक मुख्य सदस्य हूं, मैं एक मुखिया हूं, मेरा प्रतिष्ठा, मेरा पद मुखिया के जैसा है। मतलब निकालेंगे इफिसियों पांचवा अध्याय और समझेंगे ये मुखिया क्यों बोल रहा हूं मैं आपको, क्या होता है मुखिया। पांचवा अध्याय इफिसियों का और 25 से 27 पढ़ेंगे, जहां इस प्रकार से लिखा गया है, हे पतियों अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो, जैसा मसीह ने भी कलीसिया से प्रेम करके अपने आप को उसके लिए दे दिया, कि उसको, अब सुनिए, कि उसको वचन के द्वारा जल के स्नान से शुद्ध करके पवित्र बनाए और उसे एक ऐसी तेजस्वी कलीसिया बनाकर अपने पास खड़ी करे जिसमें ना कलंक, ना झुर्री और ना कोई ऐसी वस्तु हो, वरन पवित्र और निर्दोष हो।
यह पतियों की जिम्मेदारी दिया गया है जो प्रभु यीशु मसीह के साथ, उसके कामों के साथ उसकी तुलना की गई है। पति कैसा होना चाहिए? बिल्कुल मसीह के जैसा। मसीह ने क्या किया? मसीह ने अपनी कलीसिया से प्यार किया और अपने आप को उसके लिए दे दिया। सिर्फ दे नहीं दिया, ऐसा लिखा है उसको वचन के द्वारा जल से स्नान के शुद्ध करके पवित्र बनाए। उसने जिम्मेदारी लिया मसीहा ने अपने कलीसिया को, अपनी दुल्हन को पवित्र बनाना और एक ढंग से एक व्यक्ति तैयार करना, पवित्र व्यक्ति तैयार करना। फिर लिखा है तेजस्वी कलीसिया बनाना, निर्दोष कलीसिया बनाना, उसके लिए मेहनत किया कलीसिया के दूल्हे ने, कलीसिया के पति ने। पवित्र बनाने के लिए, निर्दोष कलीसिया बनाने के लिए, तेजस्वी कलीसिया बनाने के लिए उसने परिश्रम किया, उसने जिम्मेदारी उठाया। शादी करके लाया, इसका मतलब क्या है? जिम्मेदारी उठाना। आपने उस स्त्री को शादी करके लाया तो आपने उसकी जिम्मेदारी लेना है, ना केवल उसकी, लेकिन अभी उसके द्वारा आपके परिवार को आशीष मिलेगी, बच्चे हो गए, नाती पोते, ये वो सब कुछ बढ़ेगा। तो उसके द्वारा, उसके लिए आपको उन सब बातों के लिए मुखिया होना जिम्मेदारी है। तो कैसा मुखिया होना चाहिए एक पति ने? परिवार को बनाने की जिम्मेदारी पति की है, पत्नी की नहीं। अक्सर पति कंप्लेंट करते हैं, बच्चा फेल हो गया पत्नी की वजह से, मार्क्स कम मिले पत्नी की वजह से, कुछ भी हो गया पत्नी की वजह से। खुद पे कोई भी जिम्मेदारी आने देता नहीं है पति। जो कुछ खराब हो रहा, गलत हो रहा, पत्नी की वजह से। मैं बताना चाहता हूं, परिवार को बनाने की जिम्मेदारी पति की है या यीशु मसीह की जिम्मेदारी है, किस प्रकार उसने कलीसिया को बनाया है। आप परिवार को कैसे बना रहे हो, कैसे जिम्मेदारी ले रहे हो, आपको जरूरी है बनाना है। और बनाना कैसे है? आत्मिक रूप से। परिवार में आत्मिक अनुशासन बनाना पति का काम है। आपके फैमिली में एक आत्मिक अनुशासन होना चाहिए। आपका परिवार परमेश्वर के वचनों पर चलने वाला होना चाहिए। आपके परिवार में निरंतर प्रार्थना, स्तुति, आराधना और वचनों की बातें होना चाहिए। आत्मिक जीवन परिपक्व और मजबूत होना चाहिए परिवार के जनों का, परिवार के तमाम लोगों का, ये होना चाहिए मेरे प्यारों। और ये सब पे ध्यान रखना, आत्मिक रूप से ध्यान रखना, आत्मिक जिम्मेदारी लेना, ये पति का काम है। आप पति इसलिए बने हो क्योंकि आप पति के बाद आप पिता बनोगे, पिता के बाद आप मुखिया बनोगे, सब कुछ बनोगे। आप है, आप जिम्मेदार व्यक्ति अपने परिवार के लिए। वो जिम्मेदारी किसी और की नहीं, वो जिम्मेदारी आपने अपने हाथ को लेना है। अपने घर को प्रभु का घर या शैतान का घर, अपने घर को प्रभु का घर या शैतान का घर बनाए, ये पति की जिम्मेदारी है। कई घर शैतान के घर बन गए, शैतानी बातें होती घर के अंदर में, बच्चों के अंदर में, अन्य फैमिली मेंबर्स के अंदर में, क्योंकि पति गंभीर नहीं है। जिस घर का पति गंभीर नहीं है उस घर में शैतान की नजर बहुत तेज है।
मैं आपको बता देना चाहता हूं, जिस घर का पति आत्मिक रूप से गंभीर नहीं है उस घर पर शैतान की नजर बहुत तेज है। इसलिए पति ने यह संभालना है कि मुझे प्रार्थना, वचन, आराधना और घर को तैयार करना है। मेरे घर को प्रभु का घर करना है, शैतान का घर नहीं। इब्राहिम के बारे में परमेश्वर का ऐसा कथन था, उत्पत्ति उसका 18 अध्याय और 19 पद में, जेनेसिस चैप्टर 18 एंड 19 वर्स ऐसा कहता है, क्योंकि मैं जानता हूं कि वह अपने पुत्रों को, यानी इब्राहिम अपने पुत्रों को और परिवार को जो उसके पीछे रह जाएंगे आज्ञा देगा कि वे यहोवा के मार्ग में अटल बने रहे और धर्म और न्याय करते हुए रहते रहे, करते रहे, इसलिए कि जो कुछ यहोवा ने इब्राहिम के विषय में कहा है उसे पूरा करे। इब्राहिम अपने परिवार की जिम्मेदारी लेगा, इब्राहिम अपने परिवार को आदेश देगा, परिवार की जिम्मेदारी सौंपेगा। आत्मिक जिम्मेदारियों की बात हो रही है यहां पे, और परमेश्वर इस विषय में बड़ा आश्वस्त था इब्राहिम को लेकर। मेरे प्यारो, ये पांच बातें मैंने आपको बताया। जरूरी होना चाहिए परिवार का मुखिया कैसा हो, किस प्रकार घर चलाना है आत्मिक अनुशासन में। हमने पांच बातें सीखा है आज कि masihi pati ने कैसा होने, होना चाहिए, ध्यान रखने वाला पति होना चाहिए, पत्नी का आदर और सम्मान करने वाला पति उसने होना चाहिए। अन्यथा हमने पढ़ा पतरस 3:7 में कि तुम्हारी प्रार्थनाएं भी रुक सकती है और तुम्हारे संबंध प्रभु के साथ खराब भी हो सकते हैं, नष्ट भी हो सकते हैं, अगर आप अपना अस-, असली पति मतलब masihi pati बनकर आपने अपनी पत्नी के साथ ऐसा उचित व्यवहार नहीं किया तो आपकी प्रार्थना भी रुक सकती है और आपके संबंध खराब हो सकते हैं प्रभु परमेश्वर के साथ। पांच बातें हमने सीखा उत्तम masihi pati बनने के लिए। पहली बात हमने सीखा कि अपने वैवाहिक रिश्ते को सबसे पहली प्राथमिकता आपको देना है, बाकी सब बातें बाद में। पहले अपने वैवाहिक रिश्ते को प्राथमिकता दे। रिश्तेदारियों में वैसे तो पहला स्थान परमेश्वर का है, लेकिन मैं रिश्तेदारों की बात कर रहा हूं। रिश्ते नातों में आपको वैवाहिक रिश्तों में सबसे पहला स्थान अपने पत्नी को या वैवाहिक रिश्ते को दे। दूसरा जो बात है, पत्नी के माता पिता का भी ख्याल रखे, ये बात जरूर, बहुत जरूरी है। तीसरी बात, पति नहीं मित्र बनने की कोशिश करे, हमने ये बात सीखा। चौथी बात हमने सीखा कि अपनी पत्नी से कभी भी दुर्व्यवहार ना करे, किसी भी प्रकार का हाथ उठाना, मारपीट करना, ये बाइबल मना करती है। और पांचवी बात हमने सीखा कि पति परिवार का मुखिया होता है, उस पर पूरा जिम्मेदारी होती है पूरे घराने की, पूरे परिवार की। यदि ये सारे बातें, ये सारे काम करने में पति सक्षम है तो मैं कहता हूं सचमुच वो एक आदर्श पति है, masihi pati है, और कई सारे masihi होने वाले हस्बैंड्स के लिए, पतियों के लिए वो नमूना बन सकता है, आदर्श बन सकता है। अगर आप अपने पति बनने में, मैं उन पतियों से बात करता हूं, आप अपने पति बनने में कहीं ना कहीं आप निष्फल ठहरे हो, आपने महसूस किया कि मैं ये वाली बात नहीं कर पाया, वो वाली बात नहीं कर पाया, यहां मैं कमजोर ठहरा, दुआ करें। और कोई बात नहीं, आपके जीवन के बहुत लंबे साल निकल गए हो, पर अभी भी आप शुरू कर दिए तो प्रभु का अनुग्रह आज भी आपका इंतजार करता है। वो आज भी आपको वैसी ही आशीष देना चाहेगा जैसा उसने बाइबल में पहले से बोल के रखा है। आइए अपना जीवन समर्पण करें प्रभु के सामने और प्रभु की आशीष प्राप्त करें। पिता, यीशु के नाम से आपका हम धन्यवाद करते प्रभु। हम धन्यवाद करते पिताजी आपको कि आपने हमें सिखाया कि उत्तम पति कैसे होना चाहिए, एक masihi husband, masihi pati कैसे होना चाहिए। कई बार हम इन बातों को इग्नोर करते, अनदेखा करते प्रभु, लेकिन आज हमारी आंखें खोल, हमारी समझ खोल प्रभु, ताकि हम बेहतर masihi pati या पत्नी बनने वाले बने और आपकी महिमा करने वाले बने। आज मेरे भाइयों के लिए दुआ करता पिता जो masihi pati बने हुए हैं या बनने में असक्षम रह गए पिता परमेश्वर, प्रभु विनती सुन, उन सबको आशीर्वाद दे और बेहतर पति बनने के लिए उनकी मदद कर पिता राजा। प्रभु जो वचन हमने सीखा है इस पर चलने के लिए, समझने के लिए पिता उनकी बुद्धि खोल, समझ खोल पिता, ताकि पवित्र शास्त्र के अनुसार एक बेहतर पति, masihi pati में बन सके। ऐसा अनुग्रह आपसे मांगते प्रभु। धन्यवाद स्तुति करते हैं, महिमा आदर गौरव आपको देते हुए उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन। आशा करता हूं आज के संदेश के द्वारा आपने आशीष प्राप्त किया है। यदि सचमुच आपने आशीष प्राप्त किया है तो इस संदेश को दूसरों के साथ शेयर कीजिए और हमारे दूसरे भी संदेशों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाइएगा। और हाँ, यीशु पर विश्वास करना ना छोड़े, वो आपको आशीषमय स्थानों की ओर आगे ले जाएगा। God bless you all.